नमस्कार, आप देख रहे हैं PDS News, मैं हूं पीसी सैनी। Rajasthan vidhansabha चुनाव को लेकर हम कवरेज कर रहे हैं। shrimadhopur vidhansabha सीट को लेकर जानते हैं समीकरण। जानकारी के लिए बता दें कि जिस जगह पे हम खड़े हैं वो जगह है खेरवा की ढाणी, जो ग्राम पंचायत झाड़ली के अंतर्गत आती है। चर्चा करते हैं कि shrimadhopur vidhansabha सीट किसकी झोली में जा रही है, किसके सर पे सज रहा है ताज, कौन हो रहा है निराश। करते हैं इन युवाओं से और इन बुजुर्गों से बात। सबसे पहले आप अपना नाम बताएं बाबूजी कि आपका नाम क्या है?
शोधान।
हाँ जी,
शोधान।
शोदान।
शोदान जी, आपके क्षेत्र से shrimadhopur vidhansabha चुनाव में कौन जीत रहा है?
अभी तो थाने मालूम।
आज की कंडीशन की बात करें, आप बताएं अपना नाम।
गणेश।
गणेश जी, क्या माहौल है यहाँ पे?
माहौल खूब ठीक है।
कौन को बन रहा है?
बलराम को।
बाकी जो कैंडिडेट और हैं, जाबर जी भी हैं, दीपेंद्र सिंह जी भी हैं, अशोक जी शर्मा भी हैं, बाकी स्थिति?
अच्छा। अच्छा। मैं तो नोच है नवा कोई बन रही मैं वो जबान पूछा तो मांस कोई बन रही है।
हाँ हाँ, नहीं, ज्यादा कौन को बन रहा है?
ज्यादा आज के उस स्थिति में बलराम कोई बन रही।
हाँ, आज की बात करेंगे, आज की तारीख में, आज की तारीख में।
हाँ हाँ जी। हाँ।
तो बलराम में को कहीं देख रहे होते जो बन वोट कर रहे हो?
क्यों कहीं कौन देख रहे आदमी को देखने चाहिए छे।
अब भाई तो मैं थाने पूछ रहे हो ना।
तो नहीं ये जब तो पुराना पचास सालों की लेता ना, अब आपको दूसरा नंबर तो आप दो।
हम्म, हम्म। जी।
हाँ हाँ हाँ
आगा आओ बाबूजी, आगा आओ, आगा और आगा आकर बताओ। हाँ, थे बताओ थारा मन की बात है।
अजय ऐसा है ना, इन तो पचास साठ साल वो बलराम के नाम दीपेंद्र ने जा बचंग तो और अब नया को मुंड देख बचाऊं तो
जी।
चाहूँ से
अच्छा, तो बाकर राजकाज में कोई समस्या रही कहीं रही?
पूरी समस्या तुम्हारा तो कौन सी रोड बन गई है,
मान लो पूरी जी मान के पूछो जो पूरी जी।
अजय सारी समस्या
तो साहब मैं थाने पूछूंगा, फिर मैं
पूरी समस्या है।
हाँ
हाँ तो मैं बता दी जरा
को ना पूछूं?
नहीं वो तो था नहीं मालूम तो पूरी समस्या
सारी बात। हाँ बोलो,
नहीं, मारा पता हो बासु बिसु को ना, मैं
जी।
मैं सारी बता दी।
थाने पूछ रहा ना, थारे थे बताओ कहीं समस्या है, वोट थे कर रहे हो।
वोट में कर रही हूँ हवलदार हवलदार प्रहलाद राम यादव।
जी, आप अपना नाम बताएं सबसे पहले। तो हवलदार साहब, आप बताइए क्या स्थिति है यहाँ से?
यहाँ स्थिति है कि मतलब यहाँ पर एक पैसे का प्रोग्रेस नहीं है।
जी।
यहाँ पानी के लिए प्यासे मर रहे हैं।
जी।
यहाँ दो दो बार एक, एक साल तो एक आ जाते, एक साल एक आ जाते हैं, यानी
तो ठीक है मालूम
रुको बाबूजी, आप रुको, आपकी हम्म, हम्म, हम्म।
कंपटीशन है उनका, उनका कंपटीशन है उनका। और यहाँ पर हम जो परेशान, अब यहाँ पर जो लाइन बिछी है ना, पाइपलाइन पानी वाली, वो दुनिया में आ गई, हमारे नहीं आई।
जी। जी।
तो ये समस्या ही समस्या है और हम नए आदमी को जो है ना चुनना चाहते हैं।
जी। तो आपने बात नहीं की कि भाई आपको क्यों नहीं मिली वो पाइपलाइन?
ये पार्टी बाजा है यहाँ,
तो वोट तो आपने भी तो किया था ना किसी ना पिछले।
वोट देते हैं, वोट देते हैं, हमारी वोट की वैल्यू नहीं है।
अच्छा, मानते नहीं है कि आप वोट दे रहे हो।
हाँ मानते हैं, वोट वैल्यू नहीं है हमारी, क्योंकि यहाँ बीच में दल्ले हैं, दल्ले जो जाते हैं वहाँ चमचागिरी करने के लिए, उनका काम होता है, हमारा होता नहीं है।
जी। जी।
हम्म, इसलिए हम नए आदमी को चुनना चाहते हैं।
जी।
हम्म।
तो आपके यहाँ गांव से इस बार मुद्दा क्या है वोटिंग का?
वोटिंग का मुद्दा यही है कि जो हम नए आदमी को चुनना चाहते हैं।
बलराम यादव जी से आपकी कितनी क्या उम्मीदें हैं?
सारी उम्मीदें हैं हमारे पास।
जी।
अभी तक तो हमारे पास सारी उम्मीद है। हमने जो भी काम में यहाँ पर पिछले टाइम पर बुलाया था, उन्होंने हमारे को थोड़ा बहुत सहायता भी दे के गए हैं और आगे में हमारी उम्मीद है जो सहायता।
तो shrimadhopur vidhansabha जो सीट है उसका चुनाव इस बार पार्टी वर्सेस पार्टी हो रहा है या फिर कैंडिडेट वर्सेस कैंडिडेट हो रहा है?
ये तो हमारी तरफ से तो कैंडिडेट हो रहा है।
हाँ, आपकी तरफ से पूछ रहा हूँ, आपके गांव की तरफ से, आपकी तरफ जी, कैंडिडेट देख के वो हो रही है।
हाँ, मेरी तरफ से कैंडिडेट हो रहा है। हाँ, हम तो कैंडिडेट देख के दे रहे हैं।
जी, और क्या वजह है कि आप परिवर्तन ला रहे हो? जैसे आपने एक कारण तो ये बताया कि पाइपलाइन को लेकर, एक ये आपने कारण दिया कि भाई आपके वोट की वैल्यू इन लोगों को पता नहीं है, इसके अलावा और क्या कारण है?
हाँ, पता नहीं। और यहाँ पर पानी नहीं है, यहाँ तक आज तक किसी ने बोर नहीं किया।
जी।
और ये गए चार किलोमीटर, ये ज़्यादा से ज़्यादा हज़ार किलो हज़ार मीटर हो ली दूरी यहाँ से लेके उस रोड से मिलने के लिए हमारा ये रोड नहीं मिला रहे हैं।
जी, अच्छा।
जबकि हमने दीपेंद्र से भी रिक्वेस्ट किया, जाबर से भी रिक्वेस्ट किया, हमने जमाबंदी भी ला के दिया इनको दोनों साइड की ज़मीन का जो काश्तकारी में आती है, लेकिन फिर भी वो रोड नहीं है।
जी। तो अब चुनाव को लेकर उन्होंने यहाँ सभा नहीं की क्या? आप लोगों से मुलाकात नहीं की क्या उन्होंने?
नहीं आई नहीं यहाँ
अच्छा,
ना तो दीपेंद्र यहाँ आया और ना ही जो नमल खर्रा आया, दोनों नहीं आए।
तो दोनों ही नहीं आए।
ये अड़ोस पड़ोस में आगे चले गए और हमारे को छोड़ गए,
अच्छा, आपसे संपर्क भी नहीं किया वो ना वोट।
संपर्क भी नहीं किया हमारे से, आज तक भी नहीं किया।
जी,
ये लो, हाँ,
चलिए शुक्रिया आपने जानकारी दी। आप बताएं बाबूजी, थे बताओ क्या माहौल है,
अरे तो माहौल बदराम को है भाई।
थे भी परिवर्तन ला रहे हो,
हाँ नहीं देख बताओ ना मैं
थे बताओ बाबूजी,
मार तो एक ही बात है भाई।
वो भी नहीं देख बताऊँ।
ये सारे हम नहीं है। हाँ बोलो जी।
हाँ नहीं पुराना ही बात ही को नहीं।
हाँ
क्योंकि पुराना देख चुके हैं।
देख चुके मानो,
हाँ देख तो क्या बहुत देखा पचास साल में मैं मरबान तैयार होगा देता देता।
ये सुना ही नहीं है यहाँ।
हाँ।
हाँ
तो और क्या परिवर्तन के कारण और क्या है? युवाओं से भी करते हैं बात, युवा भी इधर खड़े हैं, उनसे भी सोचते हैं, करते हैं चर्चा उनसे, इनसे मुलाकात करते हैं और पूछते हैं कि इनका क्या है।
युवा, ये सब युवा हैं, सब सबसे पूछ लो आप।
आप बताएं, इधर घुमाइए कैमरे को, आप बताएं सर,
हाँ बोलो।
क्या है माहौल चल रहा है?
माहौल इस टाइम में बलराम का है।
जी
आप देख रहे होंगे कि इन चुनाव में कभी मतलब पाँच साल जाबर सिंह खर्रा रहते हैं, पाँच साल दीपेंद्र सिंह, आज पचास साल से ये लोग राजनीति कर रहे हैं, फिर एक दूसरे आप पर पाँच पाँच साल बांट के रखे, लेकिन अब की बार श्रीमाधोपुर परिवर्तन मांग रहा है।
जी
ये छत्तीस कौम का साथी है, छत्तीस कौम उसको आज पसंद करे। बलराम शायद हो मतलब बहुत भारी बहुमत से जीतने जा रहा है ये चुनाव।
जी। बलराम यादव को वोटिंग आप कर रहे हो, उसके उनसे मुलाकात हुई है क्या आपकी? पहले आप उनसे मिले हो क्या पर्टिकुलर, या फिर आपने अपनी समस्या बताई?
मैं एक दो बार मिल चुका हूँ उनसे, लेकिन मतलब बहुत अच्छे सिद्धांतवादी आदमी है, सबको साथ लेके चलने वाले हैं।
जी जी, शुक्रिया सर। और चर्चा करते हैं और पूछते हैं इनसे और जानते हैं इनसे। आप बताएं सर,
क्या बताऊँ साहब,
क्या है आपकी तरफ से, क्या चल रहा है?
बस अब देख लो आप, पूरी दुनिया बोल रही है परिवर्तन की ओर है, पूरे श्रीमाधोपुर परिवर्तन की ओर है की ओर है।
बाबूजी आप बताएं,
हाँ, बुधराम नाम है जी मेरा।
हाँ नाम बताएं।
हाँ, नाम बुधराम है जी।
बुधराम जी आपको क्या लग रहा है इस बार?
हाँ, अच्छा है जी हमारा तो जो अब यही कर रहे हैं कि इनका दो जो ख्याल है वो देख रहे हैं।
जी
अब तक ये नया उठे ना तो यही करते हैं कि हाथ जोड़ के इसको को वोट दो और इसको जिताओ।
हम्म,
अच्छा आदमी है, सुनता भी है, गरीब की भी सुनता है, अमीर की भी सुनता है।
जी
अच्छा आदमी इसके लिए।
शुक्रिया सर। तो जैसे कि खेरवा की ढाणी जो ग्राम पंचायत झाड़ली में आती है, वहाँ हमने लोगों से चर्चा की और उनसे जाना। जी गुरुजी बताइए।
उन्नीस सौ छियासठ के अंदर स्कूल बनी थी ये, शहीद धन सिंह के नाम से अब ये स्कूल है।
अच्छा।
ये पहले डाणी खैरवान के नाम से थी ये स्कूल।
जी। जी।
आज तक जो है ना इसके अंदर जो है ना मतलब कोई साधन नहीं है।
जी।
पानी के लिए बच्चा दुख पाते हैं, ये मंत्री जीतते हैं चले जाते हैं, या कोई आज तक पानी का बंदोबस्त नहीं है।
जी।
सबसे मेन प्रॉब्लम है पानी, और जनता को पानी चाहिए।
जी, पानी की समस्या तो जी जी, पानी तो प्राथमिकता है जीवन की।
हाँ
सुबह आँख खुलते तब से पानी की जरूरत पड़ती है और रात को खाना खाते तब तक पानी की जरूरत पड़ती है।
हाँ, सबसे पहले जो है ना वो है। हाँ, अरे उन्नीस सौ छियासठ की स्कूल बनी थी ये।
जी जी।
हम्म।
और बताइए सर कि आप तो देखिए अब आप हवलदार हो, तो आपने तो पूरे shrimadhopur की भी चर्चाएं आपके पास आ रही होंगी, या इतना आप जब इतनी बातें आप बता रहे हो, समस्याएं आपने बताई हैं और परिवर्तन आप लाने की सोच रहे हो, तो shrimadhopur में क्या चल रहा है, क्या माहौल है, किसका क्या है वो?
हाँ,
ओवरऑल मैं पूरे shrimadhopur क्षेत्र की बात करूँ, चर्चाएं तो आपके पास आती हैं, वो एक अलग बात है कि मीडिया के सामने आप नहीं बताओ।
क्या माहौल है अभी ये मीडिया के सामने मैं बता रहा हूँ, थोड़े दाड़े बता रहा हूँ।
जी
फर्स्ट नंबर तो है जना एक बलराम का, दूसरा नंबर खर्रा का और तीसरा नंबर दीपेंद्र।
जी। दीपेंद्र सिंह जी इस बार तीसरे नंबर पे चले गए।
नंबर से नंबर हमारी तरफ से, बाकी जनता चाहे वोट चाहे पहले नंबर ही करते, ये मैं कहूँ।
जी जी। फिलहाल आपका जो सर्वे है उसके अकॉर्डिंग आप बता रहे हो।
हाँ, मेरा इसको।
आगे चर्चा और करते हैं सर, सबसे पहले आप अपना नाम बताएं।
मेरा नाम बद्री प्रसाद यादव।
जी। तो यादव साहब, क्या है समीकरण shrimadhopur vidhansabha सीट का?
सबसे पहले तो मैं सैनी जी आपकी PDS News का PDS News का है ना जो धन्यवाद देता हूं कि आप इतनी भारी जो क्षेत्र में आए हैं और इन ज-, इस जनता के सामने मुखातिब हुए हैं, उसके लिए मैं आपको बहुत बड़ा बड़ा धन्यवाद दे रहा हूं।
जी, ऐसे कर लीजिए इसको आवाज़ से। शुक्रिया सर। जी जी, शुक्रिया सर, मान सम्मान मिला आपका।
अभी अभी हमारे प्रहलाद जी ने जो बताया, मैं भी इसी स्कूल का पुराना स्टूडेंट हूँ।
जी जी
बहुत, मैं ये नहीं बोलता किसने कितना काम किया, काम सब किया है,
जी जी
लेकिन काम करने का जो लेवल है ना, वो लेवल तक नहीं पहुंचा।
जी। जिस लेवल पे काम होना चाहिए था अब तक उस लेवल तक नहीं हुआ।
हाँ, अभी पूरे Rajasthan में ये बताओ, ये इस गांव में, गांव यहाँ से छः किलोमीटर दूर है, यहाँ अभी भी ये प्राथमिक उच्च प्राथमिक शाला है, यहाँ बच्चों को कोई भी सुविधा नहीं है।
जी
मैं खुद आगे तक रिपोर्ट दिया J N X N S C.
जी।
इस स्कूल में हाई टेंशन लाइन है, बच्चे हैं ना अनजान होते हैं, छोटे बच्चे हैं, वो अगर पोल के ऊपर चढ़ गए, हादसा किस टीचर के नाम से आएगा।
जी।
माँ बाप ने टीचर को, टीचर के पास भेजा है बच्चे को, और हम भी यही जनता यही बोलेगी कि इन मास्टरों की कमी है।
जी।
वो जो लाइन है स्कूल के बाउंड्री के अंदर से है, उसको आज तक किसी ने नहीं, क्या वो देखते नहीं है, अंधे हैं। यहाँ इस गांव में है ना कोई विकास हुआ है, लेकिन जो विकास का लेवल है ना वो,
जी। जिस लेवल पे होना चाहिए था, जहाँ तक पहुँचना चाहिए
वो नहीं हुआ।
वो नहीं हुआ है।
जी। तो जैसे हम बात करें सर यादव जी कि कितना साल बैक है विकास की बात करें, जिस लेवल की आप बात कर रहे हो।
मैं ये बोल रहा हूँ कि 1962 से इतना पीछे है, अभी हम आगे आने में तो बहुत
जी।
अजय पचास साल पीछे हैं अब जनता से, बाकी गाँव से।
जी।
हाँ, पचास साल
जी।
और ये तो ये एक देवालय बनाया है ना,
आप लगा लो आइडिया।
जी।
ये बहुत से इस जनता का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि यहाँ इस जोड़ी के अंदर एक देवालय बनाया है, इस वजह से यहाँ लोग इकट्ठे हो जाते हैं और आपस की बातचीत करते हैं।
जी। यहाँ आ जाइए आप भी, ताकि बात अच्छे से हो सके अपने बीच। जी। और बताइए सर।
और बढ़िया है जनता को, मैं तो ये बोलूँ कोई आदमी बुरा नहीं है, राजनीति में जाता है वो छट करके मंज करके जाता है और अपने दिल से वो बातें करते हैं जहाँ तक लेवल होता है।
जी।
हो सकता है उनकी कोई मजबूरी ऐसी हो।
और हमारे भूतपूर्व सरपंच साहब भी दे पूछो इनसे भी, आप पूछ लो ये भी, हाँ ये भी भूतपूर्व सरपंच है हमारे गांव के, ये भी
आ- आइए सरपंच जी, इधर आ जाइए आप। तो सर और मैं बात करूं, अब थोड़ा सा मैं पर्टिकुलर बात कर
जी
सरपंच है हमारे।
लेता हूं गांव को लेकर। जैसे यहाँ पे जो ये जो सड़क आ रही है, ये जो रोड आ रही है, यहाँ भी रोड नहीं पहुंची, तो रोड को लेकर कितना क्या विकास हुआ है यहाँ?
हाँ हाँ हाँ, रोड का ऐसा है कि यहाँ आठ महीने रास्ता बंद रहता है ये, और ये
जी।
बरसात बरसात बंद रहता है।
दोनों गांवों के बीच की सीमा है, ना तो इधर वाला कोई विकास है ना उधर वाला किसी का
जी।
झाड़ली ग्रामपंचायत रामपुरा ग्राम पंचायत के बीच का है ये,
विकास है।
जी।
और ये 500 मीटर का है, ज़्यादा भी नहीं, 500 मीटर भी नहीं है।
पाँच सौ छः सौ मीटर में बार बताया ना आपको, उतने ही मीटर में बताया जितना।
तो इसको बनाने के लिए कोई प्रयास किए गए कभी जनप्रतिनिधि से चर्चा,
जन्म लोग जाते हैं भाई, जिनको रास्ता में यहाँ से आना जाना है, जो थोड़ी बाजार में जाते हैं ना,
क्या जवाब मिलता है? जी जी।
जाबर सिंह का टाइम, हाँ
उनको तो डेली का आना जाना है।
हाँ, अब बोलिए, मैं पकड़ लेता हूँ उसको।
जाबर सिंह, हाँ जाबर सिंह का टाइम पर मैं दोनों साइड से जमाबंदी ला के दिया था, क्योंकि ये कटान में नहीं है ये रास्ता, इसलिए हमने जमाबंदी मांगा था, उन्होंने जमाबंदी हम ला करके दिया।
जी। जी जी। जी।
लेकिन आज तक ये सरपंच साहब भी खुद थे, आज तक ये रास्ता नहीं बना। सिर्फ छः लाख रुपया में मंजूर करवाया था यहाँ की पंचायत समिति जिला प्रमुख ने।
जी।
वो छः लाख रुपए का थोड़ा सा जो पटरी बांध गई बीच में सीमेंटेड, भाई कुछ नहीं हुआ।
तो आप पूर्व सरपंच हो यहाँ?
मेरी मिसेस थी।
हाँ, जो भी भाई राजनीति तो आपने भी की है, क्या हालात हैं यहाँ के? पहले हालातों की बात कर लेते हैं।
यहाँ के हालात हालात बिल्कुल ख़राब हैं सर। न तो कोई एमएलए न कोई संसद सदस्य, किसी भी तरह का आज तक कोई डेवलपमेंट पे या किसी पानी पे या किसी रोड पे या किसी स्कूल पे या किसी बिजली की समस्या पे कहीं कोई ध्यान नहीं दिया।
जी।
केवल वोट लेके चले जाते हैं, आश्वासन दे जाते हैं, अगले साल बनेगी, परसों बनेगी, परले दिन बनेगी, हम आ रहे हैं, बजट नहीं है, अगले साल कर देंगे, इस तरह के आश्वासन देते हैं।
जी।
न कोई कुछ करता है। दीपेंद्र सिंह के पास मैं खुद जाया है, दो चार पाँच बार जाया है।
जी।
दीपेंद्र सिंह जी तो इस तरह के हैं कि एक रोड मान लो पहले उन्होंने कभी निकाली 2000 सन 2000 में, उस रोड को केवल 500 मी 200 मीटर पीछे छोड़ दिया कि आगे तो यार दूसरे लोग हैं, ये अपने तो वोट देते ही नहीं है।
जी। जी।
अरे जाते तो जनता उसी पर होकर के है, उस रोड को भी क्रॉस कर दिया, छोड़ दिया।
जी। जी, ये
दूसरी झाड़ झाड़ली से यहाँ मिलान करने के लिए एक रोड थी छोटी सी, उसके लिए उनको निवेदन किया, एप्लीकेशन लेने से ही मना कर दिया।
जी। तो झाड़ली में तो काफ़ी सड़कें दी हैं इस बार, सबसे ज़्यादा तो झाड़ली में दी हैं।
अजी मेन रोड दी है, अटैचमेंट कहीं नहीं दिया, किसी पंचायतों को मिलाने का काम नहीं किया, रूपरा झाड़ली को या रामपुरा झाड़ली को या बामोल्डा झाड़ली को, इस तरह की रोडें नहीं दी उन्होंने कभी।
जी। जी जी। तो फिर इस बार आपने क्या सोचा है?
क्या सोचा परिवर्तन?
परिवर्तन आपकी तरफ से?
खूब देख लिया, दोनों को खूब देख लिया जनता ने,
तो
हमने निचोड़ लिया।
दोनों केवल मात्र वोट लेने के लिए आते हैं, बाकी उसके बाद कहीं किसी की पूछताछ नहीं है उनको, वो क्या करना चाहते हैं।
जी। तो इस बार वोट लेने तो आ ही नहीं रहे आप लोगों के पास।
अभी हमने तो घर फौज में नौकरी है, कम रही है, लेकिन ये खुद भूतपूर्व सरपंच है, अब इनसे पूछ लो अगर हमने गलती की बता रहे हैं तो ये बिल्कुल सही है, सोलाना है ये बात।
तो इस बार परिवर्तन इधर से
बिल्कुल
परिवर्तन चाहवा था
कंफर्म।
परिवर्तन है और परिवर्तन आएगा, निश्चित रूप से परिवर्तन है। दोनों के कान झड़ चुके हैं, पूरी जनता बलराम जी के साथ है, बलराम जी जीतेंगे, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है।
नहीं है,
अदर कास्ट भी, सभी कास्ट उनसे टूट करके और बलराम जी के साथ लग रही है।
मतलब दुख पा करके टूटा है हमने, दुख पाया है हमने और दुख सहन कर रहे हैं अभी भी। हाँ, क्योंकि दुनिया में सारी जो है एक लाइन आ रही पाइपलाइन पानी की, हमारे वो भी नहीं है।
जी शुक्रिया सर जानकारी दी।
हाँ हाँ।
तो देखिए हमने चर्चा की है खेरवा की ढाणी जो ग्राम पंचायत झाड़ली में आती है, यहाँ परिवर्तन क्यों चाहते हैं लोग, वो बात हमने जानी है। इन्होंने कहा है कि विकास के नाम से यहाँ कुछ नहीं मिला और इनका परिवर्तन का मुख्य उद्देश्य भी यही है कि जो इनको चाहिए था, जितना विकास इस गांव को मिलना चाहिए था उतना नहीं मिला। इन्होंने ये भी कहा है कि आज भी ये बाकी गांवों से काफ़ी पीछे हैं। इन सभी समस्याओं को देखते हुए इन्होंने परिवर्तन की सोची है और इनका भरोसा इन्होंने जताया है बलराम यादव पर। खबर में इतना ही। आप देख रहे हो PDS News, मैं हूं पीसी सैनी। शुक्रिया, थैंक यू.